Exercise 13.5 स्टार्ट करेंगे सेवेंथ क्वेश्चन। अ गोदाम measures 60 metre multiply 25 metre multiply 10 metre. एक गोदाम है, उसकी लेंथ ब्रेथ हाइट गिवन है। Find the number maximum number of wooden crates each measuring 1.5 metre multiply 1.25 metre multiply 0.5 metre. ये एक वुडन क्रेट जो है उसकी मेजरमेंट गिवन है L B H that can be stored in the godam. तो ये हो गया हमारा गोदाम और ये है वुडन क्रेट्स, ठीक है। दोनों ही जो हैं वो क्यूबॉइड शेप में है। तो गोदाम का मेजरमेंट ये दिया है और वुडन क्रेट जो है उसका मेजरमेंट ये दिया है। अब पूछा है कि इस गोदाम में ऐसे कितने क्रेट्स रखे जा सकते हैं, ठीक है, कितने क्रेट स्टोर हो सकते हैं। तो इसमें हम क्या करेंगे, वॉल्यूम ऑफ गोदाम को डिवाइड कर देंगे वॉल्यूम ऑफ वन क्रेट से, ठीक है। तो number of wooden crates that can be stored in the godam वो जो है वो फाइंड कर सकते हैं। तो पहले हम निकालेंगे वॉल्यूम ऑफ गोदाम L into B into H, ठीक है। ये लेंथ हो गई, ये ब्रेथ हो गई, ये हाइट हो गई। वॉल्यूम होता है L into B into H. तो लेंथ है 60 मीटर, ब्रेथ 25 मीटर और हाइट 10 मीटर। इसको हम एक्सपेंडेड ही रहने देंगे, तो वॉल्यूम ये आ जाएगी। फिर हम निकालेंगे वॉल्यूम ऑफ वन वुडन क्रेट, ये क्या होगी, L into B into H. इसके हमने कैपिटल लेटर से शो कर दिया, इसके हमने स्मॉल लेटर से शो कर दिया। इसका क्या है, 1.5 मल्टीप्लाई 1.25 मल्टीप्लाई 0.5 मीटर क्यूब, ठीक है। अब क्या करेंगे, number of wooden crates which can be stored in the godam, वो क्या होगा, वॉल्यूम ऑफ गोदाम divided by volume of wooden crates. Volume of godam divided by volume of one crate, ठीक है।
तो इसकी वॉल्यूम है sixty multiply twenty five multiply ten और वन क्रेट्स की वॉल्यूम आई है ये मीटर क्यूब में one point five multiply one point two five multiply zero point five metre cube. तो ये वाला मीटर क्यूब, ये वाला मीटर क्यूब दोनों कैंसिल हो गए, ठीक है। आगे की कैलकुलेशन देखिए, कित नीचे डेसिमल के बाद कितने डिजिट है, वन टू थ्री फोर, तो सारे डेसिमल हटाकर हम मल्टीप्लाई टेन थाउजेंड कर देते हैं, ठीक है, फोर जीरो से, यानी कि टेन थाउजेंड हो गया। फिफ्टीन वन जो फिफ्टीन, फिफ्टीन फोर जो सिक्सटी, ठीक है, ट्वेंटी फाइव वन जो ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव फाइव जो वन ट्वेंटी फाइव, फाइव वन जो फाइव टू जो, ठीक है, ये फाइव है, इसे फाइव से कट कर देंगे इससे, तो ये आ जाएगा टू, एक दो तीन जीरो। तो फोर टू जा एट, एट टू जा sixteen, one two three, three zero, तो सिक्सटीन थाउजेंड क्रेट्स जो हैं उस गोदाम में रखे जा सकते हैं। Question eight, a solid cube of side twelve centimetre is cut into eight cubes of equal volume. एक क्यूब है, इसकी साइड है ट्वेल्व सेंटीमीटर, इसकी वॉल्यूम को एट इक्वल वॉल्यूम क्यूब्स में डिवाइड कर दिया, ठीक है। ऐसे क्यूब्स में एट क्यूब्स बना दिए जिसकी, जिनकी वॉल्यूम इक्वल है। वॉल्यूम इक्वल है यानी कि वो एट क्यूब्स जो हैं वो बिल्कुल सेम है, इक्वल है, उनकी जो साइड है वो भी इक्वल है। ऐसे हमने एट क्यूब्स बना दिए, ठीक है। What will be the side of the new cube, तो जो ये क्यूब बनाए हैं इस वाले क्यूब्स को, इस वाले क्यूब्स को जब हमने डिवाइड किया एट से, ठीक है, इसकी, इस क्यूब की वॉल्यूम को जब हमने डिवाइड किया एट से, ठीक है, तो ये नया क्यूब बना जो है इसकी हमें साइड फाइंड करनी है। Also find the ratio between their surface area, और इन दोनों के सरफेस एरिया का रेशियो फाइंड करना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम फाइंड कर लेते हैं ये जो क्यूब है इसका वॉल्यूम, वॉल्यूम ऑफ, इसे मैं ओरिजिनल नाम दे देती हूँ, original cube, original cube of side twelve. तो वॉल्यूम क्या होता है, side into side into side, centimetre cube, ठीक है। अब इसको किसमें डिवाइड कर दिया, एट क्यूब्स में डिवाइड कर दिया, और इन एट क्यूब्स का जो वॉल्यूम है वो क्या है, इक्वल है। तो हमने ले लिया कि एक क्यूब जो है इसका वॉल्यूम कितना है, let V be the volume of new cube. ये जो क्यूब है ना इसका वॉल्यूम कितना है, वी है, ठीक है। तो ऐसे एट क्यूब्स हैं, तो एट क्यूब्स का वॉल्यूम कितना हो जाएगा, volume of eight such cubes.
एट वी, ठीक है। अब एट वी, इसका जो एट क्यूब्स का जो वॉल्यूम है वो किसके इक्वल है, इस वाले क्यूब्स के इक्वल है, है ना, जो, जो ओरिजिनल क्यूब था जिसकी साइड ट्वेल्व थी, ठीक है। तो eight V is equal to volume of original cube twelve into twelve into twelve, तो V is equal to twelve into twelve into twelve upon eight, ठीक है। टू से कट किया, फोर से कट किया, फोर टू जा फोर थ्री जा ट्वेल्व, टू सिक्स जा सिक्स थ्री जा एटीन मल्टीप्लाई ट्वेल्व, ट्वेल्व एट जा नाइन्टी सिक्स, कैरी नाइन, ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व और नाइन ट्वेंटी वन सेंटीमीटर क्यूब। तो ये वॉल्यूम आ गई, जैसे हमने एट क्यूब में डिवाइड किया था ना, तो एक नए, ये जो नया क्यूब है इसकी वॉल्यूम आ गई, ठीक है। इसकी साइड को ए ले लो, तो वॉल्यूम क्या होती है, ए क्यूब। तो A cube is equal to two one six centimetre cube. तो ए साइड क्या हो जाएगी, क्यूब इधर आके क्यूब रूट हो जाएगा, ठीक है। तो टू वन सिक्स सेंटीमीटर क्यूब, इस क्यूब से ये क्यूब रूट कैंसिल हो जाएगा और टू वन सिक्स का क्यूब रूट क्या होता है, सिक्स, सिक्स सेंटीमीटर। इस तरह से जो नया क्यूब बना था उसकी साइड आ गई हमारे पास सिक्स सेंटीमीटर, ठीक है। उसके बाद हमें इन दोनों का सरफेस एरिया निकालना है। तो T S A of original cube of side twelve, six A square, A है हमारे पास, साइड है ट्वेल्व, और T S A of new cube, new cube जो है उसकी साइड कितनी आई है, सिक्स, तो सिक्स ए स्क्वायर, इसकी ए, ए की जगह रखेंगे यहाँ पे सिक्स, ठीक है। इन दोनों का रेशो फाइंड कर देते हैं। तो six into twelve into twelve upon six into six into six, इस सिक्स से ये सिक्स कैंसिल, सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स टू जा ट्वेल्व, सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स टू जा ट्वेल्व, तो फोर अपॉन वन। तो original to new cube ratio आ गया four ratio one. Question number nine, a river three metre deep and forty metre wide is flowing at the rate of two kilometre per hour. एक नदी है, ठीक है, ये बह रही है, थ्री मीटर डीप है, जो डीप है वो, वो कितनी है, इसे आप क्यूबॉइड शेप में लेंगे, ठीक है, इसे आप क्यूबॉइड शेप में देखेंगे। जो डीप है वो, ये क्या हो जाएगी इसकी हाइट, कितनी मीटर डीप है, three metre. Forty metre wide, wide कितनी है, वाइड हो गई ब्रेथ फोर्टी मीटर, ठीक है। Is flowing at the rate of two kilometre per hour, जिस रेट से वो बह रही है, ठीक है, ऐसे चल रही है, वो हो गई इसकी लेंथ। लेंथ कितनी है, टू किलोमीटर पर आवर।
आगे बोला है how much water will fall into into the sea in a minute. तो इस नदी से, ये तो क्या है, रिवर, इस नदी से एक मिनट में कितना पानी इस रिवर में, सॉरी सी में जाएगा, नदी से कितना पानी एक मिनट में सी में जाएगा, ठीक है। तो हम क्या निकालेंगे, इस नदी का वॉल्यूम निकालेंगे। अब जो लेंथ है ना, जितनी स्पीड से वो बह रही है टू किलोमीटर पर आवर, ये जो लेंथ है इसको हम, क्योंकि हाइट और ब्रेथ मीटर में गिवन है तो लेंथ को हम मीटर में चेंज करेंगे और हमें इन्हें मिनट निकालना है और ये हमें गिवन है आवर में। तो टू किलोमीटर का मतलब हो गया two multiply thousand metre per hour है, तो हम आवर को मिनट में चेंज करेंगे तो डिवाइडेड बाय सिक्सटी कर देंगे, तो ये क्या हो जाएगा, मीटर पर मिनट, ठीक है, मीटर पर मिनट, क्योंकि एक मिनट का निकालना है। तो volume of water coming out of river per minute क्या हो जाएगा, L into B into H, ठीक है। पर मिनट के लिए हमने इसको डिवाइडेड बाय सिक्सटी कर दिया। लेंथ लिखी टू थाउजेंड, ब्रेथ फोर फोर्टी और हाइट थ्री अपॉन में सिक्सटी, ठीक है। इस जीरो से जीरो कैंसिल कर दो, थ्री टू जा टू से यहाँ पे कट कर दो हंड्रेड, तो ये आ गया फोर थाउजेंड मीटर क्यूब।